अस्सलाम वालेकुम everyone, this is MAK here. कैसे हैं आप सब लोग? खैरियत से ठीक ठाक हैं। दो दिन पहले मैंने एक फेडरल बोर्ड की अपडेट पोस्ट की थी एग्जाम्स के बारे में कि 2024 के एग्जाम्स कब होंगे। तो बहुत से स्टूडेंट कंफ्यूज थे कि सर ये फर्स्ट एनुअल कब है, सेकंड एनुअल कब है, सेकंड ईयर का बाद में, फर्स्ट ईयर का पहले, यानी कि कन्फ्यूजन थी। तो उस पोस्ट को अगर कि हम लोग देखें तो उसमें बताया जा रहा है कि जो नाइन टेन के एग्ज़ाम्स हैं, यानी कि फ़र्स्ट एनुअल एग्ज़ाम मार्च के महीने में होगा और इलेवन ट्वेल्थ के जो एग्ज़ाम है फ़र्स्ट एनुअल वो अप्रैल के महीने में होगा। हम लोगों ने ये सोचा था कि एग्ज़ाम जो है नाइन टेन का वो अप्रैल मई में होगा और जो इलेवन ट्वेल्व का मई जून में होगा जैसे इस साल हुआ था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। तो कहने का मतलब ये हुआ कि नाइन टेन के एग्ज़ाम के लिए इस वक्त आपके पास सिर्फ अगस्त का महीना निकाल के देखें तो सात महीने हैं और इलेवन ट्वेल्थ के एग्ज़ाम के लिए आपको अगर अगस्त के महीने को निकाल के देखें तो आठ महीने हैं। तो ये आपके पास टोटल टाइम है एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन के लिए। मानते हैं कि ये टाइम कम है, यानी कहने का मतलब ये हुआ कि जब से हमारे एग्ज़ाम्स का जो एक पैटर्न है वो डिस्टर्ब हुआ था पिछले दो तीन साल, तो अब वो दोबारा से उस रूटीन पर वापस लाने की कोशिश कर रहे हैं और ये एक बहुत बड़ी अपडेट है, यानी कि इस सेशन वालों को थोड़ा सा ज़ोर मिलेगा। मतलब कि मैं कह सकता हूँ कि जो nine ten first year second year अभी जो twenty twenty three twenty four के जो अभी बैच के बच्चे हैं या सेशन के बच्चे हैं, इनको बहुत ज़ोर मिलेगा क्योंकि इनके पास टाइम कम है। सो, अगर कि आप स्कोर करना चाहते हैं या आप अपने एग्ज़ाम्स में लाइक कह सकते हैं कि मार्क्स के बारे में आप सोच रहे हैं कि अब हम हमारा क्या बनेगा, तो मानते हैं कि आपको जो है वो इस पर जो है लाइक कह सकते हैं कि थोड़ी सी एक्स्ट्रा एफर्ट करनी पड़ेगी क्योंकि आप लोगों के पास टाइम कम है। नॉर्मल सेशन ग्यारह से बारह महीने का होता है, ठीक है, लेकिन आप लोगों का जो सेशन है वो रिड्यूस हो गया है, यानी कि टाइम कम है, तो अभी से प्रिपरेशन स्टार्ट कर दें। एंड में ये कहने से बेहतर है कि लाइक कह सकते हैं हमें पता नहीं था या हमारे पास टाइम कम था, ये था वो था, तो अभी जो है वो एक्सक्यूज़ेस से बचने के लिए अभी से स्टार्ट कर दें। ये एक सजेशन है, आ, लेना चाहें तो ले लें, नहीं लेना चाहते तो फिर बस जो है जो आपको बेहतर लगता है वो आप कर सकते हैं। सो, ये अपडेट जो थी ये मैंने शेयर करनी थी, लाइक जो आप लोगों की कन्फ्यूजन थी वो I think अब आपकी दूर हो गई होगी कि आपके एग्ज़ाम्स कब होंगे, ठीक है। तो जो सेकंड एनुअल है वो फिर बाद में है, आप लोग उस सेकंड के साथ कंफ्यूज ना हो। यानी कहने का मतलब ये हो कि बच्चे जो कह रहे थे कि सर सेकंड ईयर के बाद में है अगस्त में, वो सेकंड एनुअल की बात है बच्चे। सेकंड एनुअल एग्जाम आगे कर दिए और जो फर्स्ट एनुअल एग्जाम है वो थोड़े पीछे हैं। मतलब कि कहने का ये हुआ कि जो गैप होगा आपका, जो नॉर्मल इस साल से जो पैटर्न है वो काफ़ी डिफरेंट है, ठीक है। और आपके पास in short moral of the whole story कि आपके पास टाइम कम है और कुछ भी नहीं है। तो I hope कि मेरी ये बात आपको समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं मुझे याद रखें, इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।